फल वाली चुड़ैल एक गाउं के बाहर एक चुड़ैल का साया था वो एक सेब के बाग में रहती थी जो कोई भी उस बाग में आता उसे वो चुड़ैल मार कर खा जाती थी जबसे मैं इस बाग में आई हूँ मजा ही आ गया है जब देखो रोज नया मुर्गा आ जाता है लेकिन चुडैल की खुशी जादा दिन नहीं चली जल्दी लोगों को पता चल जाता है कि उस बाग में कुछ गरबर है और फिर लोग उस बाग से सेब तोरना और बाग में जाना छोड़तेते हैं अरे ये क्या हो गया है धीरे धीरे तो लोग आने ही बंद हो गए मैं आप किसे खाऊंगी कैसे अपनी भूप मिटाऊंगी तभी चुडैल की नजर सामने पेड़ पर लगे सेबू पर पड़ती है मज़ा आ गया ये तो मेरे दिमाग में ही नहीं आया लगता है आखरी बार किसी मंद बुद्धी का मांस खाया था अरे लोग नहीं आ सकते तो क्या मैं तो उनके पास जा सकती हूँ हाहा इसके बाद चुडैल एक सुन्दर औरत का रूप बनाती है और बाग से सेब इकठे करके बेशने निकल पड़ती है सेब ले लो सेब खूब रसीले सेब एक बार खाओगे तो अपनी बीवी को भी भूल जाओगे सेब ले लो सेब खूब रसीले सेब तभी सेब वाली पर कल्लू और पुत्तन नाम के दो गाउवालों की नजर पड़ती है अरे पुत्तन तो देखा कितना बढ़िया सेव वाली, चला हो, थोड़ा सेव खरीदा, रात में खाब हो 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 हो, खूब समझता हु ठरकी, जह सुन्दर और अरत देखी, वहीं लपक के पहुच जाता है, चलो, लेते हैं सेव तेरे लिए ओ सेव वाली, कैसा दिये सेव वा, हमका लेना पाँच किलो बस पाँच किलो, इतनी ही खा सकते हो इस उम्र में, लगता है बूढ़े हो गए हो चलो, जादा अदाय मत दिखाओ, और पाँच किलो सेव बांदो हमारे लिए अरे, चुनत हो, कल भी आना, हम कल और पाँच किलो ले लेंगे फिर इस तरह वो सेव वाली वहां से चली जाती है उधर रात में कलू और पुत्तन दोनों मिलकर सेव काटते हैं उधर चुडैल भी रात में गाउं में आ जाती है और पुत्तन के घर खिड़की से जांकती है अरे, कलू जल्दिक आता हो, उधर चुडैल और इस शेव देखकर हमसे रुका नहीं जा रहा सबर कर मेरे भाई, कोटने तो दे उसके बाद दोनों सेव खाने लग जाते हैं उधर चुडैल जो नहीं खिड़की से देख रही होती है, मन ही मन खुश हो रही होती है खाओ खाओ, एक बार खाओ, फिर देखो मेरे सेवों का कमाल जैसे ही कलू और पुतन सेव खाते हैं, वो दोनों वहाँ से गायब हो जाते हैं और उनकी जगा दो सेव रह जाते हैं चुडैल अंदर जाकर उन दोनों सेवों को उठा लेती है मज़ा आ गया, मेरी तरकीब तो काम कर गई है दीरी दीरे मैं इस पूरे गाओं को अपना शिकार बना लूँगी सबको खा जाओंगी, सबको अगले दिन चुडैल फिर सेव वाली का रूप बना कर सेव बेश्टे निकलती है, उसे रीमा अपने पास बुलाती है ऐ सेव वाली, जरा इधर तो आ, सेव मुझे भी खरीदने है देखने में तो बहुत अच्छे लग रहे है, क्या भाव दिया? मेम साहब भाव का क्या है, आप सेव खाओ, अच्छे लगे, तो पैसे कल दे देना मैं तो कल भी आऊंगी, जो मन करें वो पैसे दे देना हाँ, सेव वाली की बात सुनकर रीमा को लालचा जाता है बात तो बहुत बनाती है तो, चल ले लेती हूँ तेरे सेव लेकिन पैसे तो मैं बाद में ही दूँगी और वो भी तब जब मुझे और मेरे घरवालों को ये सेव पसंद आ जाएंगे फिर रीमा सेव लेकर अपने घर चली जाती है वहाँ उसका पती राजु बैठा होता है रीमा सेव लाकर राजु को देती है और वहाँ से चली जाती है इस औरत ने जंदगी में पहला अच्छा काम किया इतने वड़िया से भला इस सिर्फरी को कहां से मिल गए ये कंजूस आज कहां से सेव खरीद लाई लेकिन मोचे क्या मैं तो खानू जल्दी से राजु सेव खा जाता है लेकिन राजु जैसे ही सेव खाता है वो भी सेव बन जाता है उधर रीमा घर वापिस आती है और राजु को घर पर ना पाकर गुस्से में आ जाती है इस आदमी से तो मैं दुख ही आ गई हूँ कब आता है, कब जाता है, कुछ पता नहीं चलता, आवारा कहींगा। उसी रात चुडैल वापिस राजू के घर आती है। एक और नया शिकार। जै हो जै हो चुडैलों के देवता की। इस तरह तो मैं दुनिया की सबसे ताकतवर चुडैल बन जाऊंगी। पहले इस राजू सेब और बागी के सेबों को तो अपने कबजे में ले लू। फिर चुडैल सेब को लेकर उड़कर अपने बाग में चली जाती है। उधर राजू काफी देर तक घर नहीं आता, इस वज़ा से रीमा चिंता में पढ़ जाती है। ये राजू ऐसे तो कहीं मेरी किस्मत कैसा नास मिटा पल्ले पढ़ गया है। अगले दिन सुबह रीमा को बबली मिलती है। अरे रीमा बहेन के होया? आखे घरी सूजी लाग रही से? राजू भया ने सोर नहीं दिया के तभी वहाँ सेब वाली आ जाती है और बबली का पती शामो उससे सेब लेने क्या बाबुजी आप भी ना बिलकुल ताजे हैं बस आपके लिए ही अभी पेड से तोड़ कर ला रही हो। अच्छा बात है तो तू अच्छी कर ऐसा है लेकिन मा यूँ कोणी लूँ पहले चेक करूँगो। फिर सेब वाली उसे एक सेब देती है सेब खाते ही शामो को चक्कर आने लगते हैं अरे ये तन्डे मनने के खेला दियो मारे को तो घणे चकर आवे से तभी शामो नीचे गिर जाता है और सेब बन जाता है सेब वाली भी चुडैल के रूप में आ जाती है और शामो को उठा कर वहां से उड़ जाती है ये सब रीमा और बबली देख लेती है अरे बबली बेहन मेरा पती तो सेब बन गया से अब मैं के करूँ पता नहीं चुडैल उसने कोई फ्रूट चाट में ना खा गई होए हाए मेरे पती बिचारे को सेब बना दिया मनने भी कोई ककड़ी वगेरा बना दे वे हाए रे मेरा पती अरे चुप करो रीमा बहन, अब उसने कुछ भी किया हो शामू भाई का, हम उसे पकड़े बिना नहीं रह सकते, इसलिए तुम परिशान मत हो फिर रीमा और बबली गाउं के प्रधान को जा कर सारी बात बताती है अच्छा पबली बीटी, अगर ये सब सच बात है, तो हम सब लोग सच मुझ खत्रे में हैं, और हमें अपनी चान बचाने के लिए कुछ करना होगा फिर प्रधान जी और गाउंवाले हाथ में गंगा जल लेकर सेप के बाग मिचाते हैं प्रधान जी, हम कहत हैं, योना गंगा जल छिड़क कर इस बाग में आग लगा दे, जो कुछ होई चल कर भस हो जाई हाँ, जैसा तुम लोग ठीक समझो, मुझे तो सिर्फ अपना गाउं बचाना है पिर गाउंवाले सेप के बाग में गंगा जल छिड़क कर आग लगाते थे हैं, आग लगते ही चुडैल का जादू खत्म होने लगता है और गाउंवाले जो सेप बने थे वो भी ठीक हो जाते हैं और वहाँ से भागने लगते हैं मैं ठीक हो गया, प्रधान जी मैं ठीक हो गया, आपने मुझे चुड़ेल का फ्रूट चार्ट बनने से बचा लिया, हाँ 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 तब ही चुड़ेल वहां आ जाती है, और बहुत कुस्से में आ जाती है अरे हो राजू, पहले यहां से भाग ले, ओ देख, तेरी अम्मा आ गई, फिर खुसी मनाना, आगो सब यहां से अरे यह क्या क्या दुष्टो, मेरा सारा जादु खत बगर दिया, मेरे सालों की मेहनत बरबाद हो गई, मैं अब सब गाँवालों को जिन्दा नहीं चोड़ूँगी, सब को मार कर खा जाओंगी, तब ही चुड़ेल के आगे पुत्तन आ जाता है हमका, हमका माफ कर दो, मैया हमसे गलती हो गई, हम आचे काउन और अरत की तरफ आख नहीं उठाएंगे, जब ही देखेंगे, सिर्फ मर्द ही देखेंगे, माफ कर दो जी तूने मेरे पती को सेब बनाया ना, अब मैं तुझे नहीं छोड़ूँगी तो ये सब तेरा किया धरा है, सबसे पहले मैं तुझे ही मार देती हूँ, फिर बाकी गाउन वालों को देखूंगी चुडैल पुत्तन को फेक कर रिमा की तरफ बढ़ती है अने मर गया अने, मेरी कमर, इसका तो कमरा बन गया, बहुते दर्धों रहा है भाई तभी तांत्रिक अपने पास से भस में निकालता है और चुडैल के उपर फेक देता है पाउडर फेक रहा है, मुझे गोरा करने के लिए अभी मेरा जादू, मजा आजाएगा तुझे तभी एकदम से चुडैल जलने लगती है अरे तांत्रिक ये क्या कर दिया, मुझे जलन क्यों हो रही है, मैं जल रही हूँ, बचाओ, बचाओ तूने इन गाउवालों को बहुत परिशान किया था, अब तू तो गई थोड़ी देर में चुड़ेल पूरी जल जाती है और गाउवाले चुड़ेल के साय से आजाद हो जाते हैं और सेब का बाग भी ठीक हो जाता है